दोस्तों आज हम तीन ऐसे कमाल के एप्स एक्स्प्लोर करेंगे जिनकी हेल्प से आप अपनी इंगलिश काफी इनोवेटिव और फन वे में इंप्रूफ कर सकते हो इस वीडियो में डिसकस की हुई सारी इंफरमेशन बिगना से लेकर हर किसी के लिए यूस्पुल है तो आज का ये वीडियो बहुत ही बेनिफिशल होने वाला है दोस्तों स्पोकन इंगलिश प्राक्टिस करने में हमारे साथ सबसे बड़ा इशू ये आता है कि हमारे पास कोई होता नहीं जिसके साथ हम इंगलिश में बात कर पाएं अगर कोई होता भी है तो सरूरी नहीं कि हमें all the time कोई मिले प्राक्टिस के लिए एक दो लोगों के साथ after some time topics भी खतम हो जाते हैं बात करने के लिए और अगर हमारी इंगलिश थोड़ी weak है या confidence build नहीं हुआ है तो हम थोड़ा conscious हो जाते हैं अपने friends, family और colleagues के सामने बोलने में और ये काफी common है क्योंकि किसी नई language को try करना थोड़ा intimidating हो सकता है So इनी सब problems का अगर आपको one stop solution चाहिए तो Talk New app आपके लिए काफी useful रहेगा इस app पर आप उन लोगों के साथ connect कर सकते हैं जो आपकी ही तरह English speaking की practice करना चाते हैं आप randomly किसी के भी साथ connect करके और उनसे बात करके अपनी practice कर सकते हैं इसमें एक बढ़िया feature ये भी मिलता है कि अगर आपने किसी के साथ बात की और आपको उस conversation में मज़ा आया तो आप फिर से उनसे connect कर सकते हैं Talk new में आपको किसी user को as a friend add करने का feature मिलता है So आप और स्यादा उनके साथ बात करके practice कर पाते हैं ये आपके लिए एक बहुत ही helpful feature है आप इस app पर filters भी apply कर सकते हैं किसी से connect करने से पहले आप gender, country and stage etc. choose कर सकते हैं आप globally यहां लोगों के साथ connect कर सकते हैं English के साथ साथ अपने networks भी strong कर सकते हैं और आपको बहुत exposure मिलेगा आप different regions and cultures के लोगों के साथ connect करके सब के साथ बात करने में comfortable होने लगेंगे आपकी communication skills highly improve होगी audio call और chat की help से इसका सबसे बड़ा plus point है कि Talknew app का interface एकदम easy and hassle free है आपको सिर्फ sign in करना है और connect button press करना है अप से आपके लिए एक user search होगा और जैसे ही वो accept करते हैं आपकी conversation start हो जाए डी आप filters अपने choice के according use कर सकते हैं या बिना filter भी connect कर सकते हैं अगर आपके पास ज्यादा time नहीं है English learning को देने के लिए और आप regularly सिर्फ अपने English के basics प्राक्टिस करना चाहते हैं तो डूलिंगो एक बड़िया option है इसकी सबसे बड़ी strength है इसका fun element हमारे according जितने भी apps हमने आपके लिए analyze किये हमें ये सबसे मज़ेदार app लगा है आप daily 10 minutes भी अगर इस app पर spend करते हैं तो आप काफी मज़ेदार तरीके से अपने English की practice चारी रख सकते हैं यहाँ आपको एकदम short and sweet lessons दिये जाते हैं इससे आपका ज्यादा time consume नहीं होता है आप धीरे धीरे नए levels unlock करते हैं इंप्रूफ करने के लिए AI की मदद से teaching की जाती है इससे आपका experience और personalized होता है और आपकी सरूरत के according learning मिलती है साथ ही games टैसे features, new challenges और reminders आपको provide किये जाते हैं ताकि आपका interest और motivation दोनों बना रहे यहाँ interesting characters create किये गए हैं आपकी learning को और स्यादा effective बनाते हैं आप कहीं भी कभी भी free time में डूओ लिंगो पर जाकर quickly अपनी पसंद से lessons, exercises या challenges कम्प्लीट कर सकते हैं हमारा दीसरा app है number 3, Hello English यह app specially intermediate level के English learners के लिए अच्छा है यहाँ आपको 400 plus lessons मिलते हैं काफी interactive way में बनाई गए है साथ ही आपको new words सीखने मिलते हैं और उनकी pronunciations भी daily news की थुरू आप नए words सीखते हैं जो आपको daily life में काम आते हैं इन दोनों चीजों से आपकी vocabulary काफी अच्छी हो सकती है आपको daily basis पर स्यादा time invest किये बिना नए words सीखने मिल जाएंगे इस आप में कुछ और interesting features भी हैं जैसे की word games यहां आपको speaking, listening and reading से related exercises मिलती हैं तुरंथ की आपको उनकी results और improvement के लिए tips भी मिल जाएंगे इससे आप practice तो कर ही पाएंगे बट also अपनी mistakes को उसी वक्त समझ कर improve कर पाएंगे Hello English पर आपको English में conversation की practice भी करने का chance मिलता है आप Hello English आप में speak feature यूज़ करके काफी सारी practice कर पाएंगे इस आपका एक plus point यह है कि इसके lessons को आप कहीं भी किसी भी समय access कर सकते हैं वो भी बिना internet के दोस्तों आज हमने बात की team best spoken English apps के लिए जहां से आप practice करेंगे